Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं NewsLIVE में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में विधानसभा का चुनाव है और उसको लेकर सरगर्मियां तेज हो गई है, तो वहीं कई सारे नेताओं की चर्चा भी जोरों पर है, जैसे कि मुख्तार अंसारी की बात कर लें, आजम खान की बात कर लें, अतीक अहमद की बात कर लें और एक और ऐसे नेता हैं जिनकी चर्चा पूरे चुनाव में लगातार होती रहती हैं और वो कोई और नहीं बल्कि rajabhyaia हैं। जी हाँ, बात करें तो rajabhyaia को लेकर आजकल चौंकाने वाली खबर आ रही है और वजह ये है कि अब अखिलेश यादव जो हैं वो पंगा लेने को तैयार हो गए हैं और rajabhyaia के खिलाफ हमेशा से प्रत्याशी ना उतारने वाले समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो और उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य का पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके अखिलेश यादव ने अब rajabhyaia के बाद rajabhyaia के खिलाफ 20 साल बाद समाजवादी पार्टी ने प्रत्याशी उतार दिया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि वो प्रत्याशी जो है वो rajabhyaia का दोस्त है। पूरा मामला क्या है आप जान लेते हैं। कुंडा विधानसभा सीट से विधायक हैं रघुराज प्रताप सिंह उर्फ rajabhyaia. rajabhyaia प्रतापगढ़ जिले की इस हॉट सीट पर पहली बार उन्नीस सौ तिरानवे में चुनाव लड़े थे। तब से लेकर आज की तारीख तक कुंडा विधानसभा सीट से वो हर बार लड़े और जीते। इस बार उनके दोस्त गुलशन यादव से ही उनका मुकाबला होने जा रहा है। समाजवादी पार्टी ने कुंडा सीट से गुलशन यादव को टिकट दिया है। साल 2002 के बाद पहली बार समाजवादी पार्टी ने rajabhyaia के खिलाफ अपना कोई प्रत्याशी उतारा है। rajabhyaia भले निर्दलीय ही विधानसभा का चुनाव लड़ते हों, लेकिन वह जीत कर समाजवादी पार्टी को समर्थन देते थे। rajabhyaia मुलायम सिंह और अखिलेश यादव की सरकार में भी मंत्री रहे थे। पिछले कुछ समय से rajabhyaia और अखिलेश यादव के बीच मनमुटाव देखने को मिल रहा था। इस तल्खी का नतीजा ये हुआ कि 20 साल बाद फिर से समाजवादी पार्टी ने rajabhyaia के सामने अपना कैंडिडेट उतार दिया है। बात अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी गुलशन यादव की करें तो वह rajabhyaia के बेहद करीबी और अच्छे दोस्त रहे हैं। rajabhyaia की छत्रछाया में रहकर गुलशन यादव ने राजनीति में कदम रखा है। कुंडा नगर पंचायत अध्यक्ष रह चुके गुलशन यादव पर डीएसपी जियाउल हक के मर्डर का आरोप भी लगा था। जिन जिन rajabhyaia के खिलाफ वो मैदान में हैं, उन पर भी उसी मर्डर केस में आरोप लगे थे। उस केस से rajabhyaia भी बरी हो चुके हैं। 10 मार्च को पता चल पाएगा कि दोनों दोस्तों में कौन किस पर भारी पड़ता है और उस दिन यह भी पता चल जाएगा कि राज्य की सत्ता पर कौन सी पार्टी काबिज होगी। बाकी आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताइए। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.